तो दोस्तों आज हम जानने वाले हैं कि पेड़ के कितने प्रकार होते हैं। तो लंबाई के अनुसार ना पेड़ों को बांटा जाता है कि वे किन किन प्रकारों में आते हैं। तो देखिए ये हमारी भूमि की परत, यहाँ पे हमारी ज़मीन है, ठीक, ये देखिए ज़मीन, और यहाँ से हम सीधे आ जाते हैं पाँच मीटर। जो पेड़ पाँच मीटर तक की ऊंचाई के होते हैं, ठीक ना, जैसे कि यहाँ पे देखिए पाँच मीटर, उसे हम क्या बोलते हैं, झाड़ी बोलते हैं। जैसे कि यहाँ पे आ जाएंगे सारे फूल, जितने भी गुलाब, गेंदा, चमेली, चंपा और जितने भी अब फूल होते हैं और सब्जियां होती हैं, वे सभी क्या आ जाएंगे झाड़ी में, ठीक, या पौधे में। 1.5 मीटर से जो छोटे होते हैं उन्हें पौधे कहा जाता है। जैसे टमाटर, बैगन वगैरह जितने भी सब्जी की चीज़ें होती हैं उन्हें, ठीक ना, पौधा 1.5 मीटर से जो छोटा होता है उसे हम पौधे बोलते हैं। और जो 1.5 मीटर से लेकर के 5 मीटर तक की होती है उन्हें हम झाड़ी बोलते हैं। झाड़ी किसे बोलते हैं? जो 1.5 मीटर से लेकर के 5 मीटर तक के बीच में हो, ठीक, इनके बीच में हो, तो इसे हम क्या बोलेंगे, झाड़ी। जैसे यहाँ पे देखिए झाड़ी इतने लंबे। उसके बाद हम बात कर लेते हैं जो 5 मीटर से लेकर के 20 मीटर के बीच में हो तो उसे हम तरुण वृक्ष बोलते हैं, ठीक। जो 5 मीटर से लेकर के 20 मीटर के बीच में होता है उसे हम तरुण वृक्ष बोलते हैं। जैसे इसमें कौन कौन से आते हैं, तो इसमें अधिकतर वृक्ष आते हैं, जैसे कटहल का वृक्ष हो गया, ठीक ना, नीम का वृक्ष हो गया, जितने भी छोटे छोटे वृक्ष होते हैं, जामुन का वृक्ष हो गया, और जितने भी छोटे छोटे वृक्ष होते हैं ये सभी तरुण वृक्ष में आते हैं। आप अपने आमने सामने देख लीजिए कि जिन वृक्षों की ऊंचाई 5 मीटर से 15 मीटर के बीच में होती है उसे हम क्या बोलते हैं, तरुण वृक्ष, ठीक। पहली तो हो गई हमारी पौधा, दूसरा हो गया झाड़ी, ठीक, तीसरा हो गया तरुण वृक्ष, और चौथे नंबर पे आता है वितान वृक्ष। वितान वृक्ष कैसे बोलते हैं, तो देखिए वे वृक्ष जिनकी ऊंचाई 20 मीटर से लेकर के 40 मीटर के बीच में होती है, 20 मीटर से लेकर के 40 मीटर के बीच में होती है। ये देखिए जमीन से, भूमि से 20 मीटर से लेकर के 40 मीटर के बीच में हो, यानी कि इनके से यहाँ, यहाँ से यहाँ तक के बीच में हो, तो उसे हम क्या बोलेंगे, वितान वृक्ष, ठीक। इसमें से बड़े बड़े पेड़ आते हैं, जैसे कि हो गया आम का वृक्ष हो जाता है आपका, और इसमें और बड़े बड़े वृक्ष आते हैं काफ़ी। उसके बाद सबसे अंतिम में आता है उद्गामी वृक्ष। क्या आता है, उद्गामी वृक्ष, या फिर उद्गामी परत से जो काफ़ी हाईली होता है, जो भूमि से लेकर के 40 से 60 मीटर की ऊंचाई में होते हैं, जो भूमि में 40 से 60 मीटर की ऊंचाई में होते हैं, ठीक ना, यही सबसे हाईएस्ट वृक्ष होते हैं, इन्हें कहा जाता है उद्गामी वृक्ष। इनमें कौन कौन से आते हैं, जैसे बरगद हो गया, ठीक, जैसे इमली का पेड़ हो गया, और तो और यहाँ पे हम देखते हैं पीपल का पेड़ हो गया, जितने भी बड़े बड़े वृक्ष होते हैं, आकाशवाणी का पौधा हो गया, जितने भी बड़े बड़े वृक्ष होते हैं जो 60 मीटर तक की ऊंचाई के होते हैं या फिर उससे अधिक 40 मीटर से जितने भी ऊंचे ऊंचे पौधे होते हैं उसे हम क्या कहेंगे, उद्गामी वृक्ष, ठीक। फिर से हम एक बार शॉर्ट से रिवीजन करते हैं। जो 1.5 मीटर तक के पौधे होते हैं उसे हम क्या कहते हैं, पौधा।
मीटर के जो होते हैं उन्हें पौधा। जो पाँच मीटर तक की ऊंचाई तक जाते हैं उसे हम क्या कहेंगे, झाड़ी कहेंगे। जो बीस मीटर तक की ऊंचाई तक जाएंगे, बीस मीटर तक की ऊंचाई को छूते हैं उसे हम तरुण वृक्ष कहेंगे। जो चालीस मीटर तक की ऊंचाई को छूते हैं उसे हम वितान वृक्ष कहेंगे। और जो साठ मीटर तक की ऊंचाई को छूते हैं उसे हम क्या कहेंगे, उद्गामी वृक्ष। ठीक, तो I hope कि सारा कुछ आपने समझ गया होंगे, ठीक ना, और काफ़ी अच्छा लगा होगा आपको। तो आप अपने किताब में नोट कर लीजिएगा और आमने सामने वृक्षों को पहचानिएगा कि ये वृक्ष कौन सा आता है। यहाँ पे मैं आपको एक होमवर्क दे रहा हूँ, चलिए आप बताइए कि केले का वृक्ष जो होता है वह किस भाग में आएगा, तरुण में आएगा, वितान में आएगा या उद्गामी में आएगा। ठीक, आपको बताना है। चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय। अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा क्योंकि जान है तो जहान है। पढ़िए और अपने हक के लिए लड़िए। धन्यवाद।